आज की इस वीडियो में बात करेंगे पॉलिटिकल साइंस यानी राजनीति शास्त्र के most important question and answer के बारे में। एक तरीके से वीडियो महासंग्राम रामबाण होने वाली है, क्योंकि ज़्यादातर प्रश्न आपकी परीक्षा में इसी वीडियो से आने वाले हैं। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए, काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी इस वीडियो पे। और ये वीडियो BA 3rd semester वाले छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है, जिनका सब्जेक्ट पॉलिटिकल साइंस है और उनकी कल परसों या फिर आने वाले दिनों में परीक्षा लगी है, ठीक है। यहाँ पर सेमेस्टर का नाम लिख दीजिए, अभी Question Answer हम आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। और पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट है, पॉलिटिकल प्रोसेस इन इंडिया, ये प्रश्न पत्र का नाम है, ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है। यानी कि भारत में राजनीतिक प्रक्रिया। चलिए आते हैं Question Answer पे। तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि सामाजिक, आर्थिक आर्थिक एवं राजनीतिक क्षेत्रों में लोकतांत्रिक प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। यानी कि सामाजिक क्षेत्र में, आर्थिक क्षेत्र में और राजनीतिक के क्षेत्र में जो लोकतांत्रिक एक प्रोसेस है, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। और वीडियो को ध्यान से समझते रहिए, क्योंकि बहुत सारे छात्र क्या करते हैं, आप सभी बहुत ज़्यादा बड़ी गलती करते हैं। गलती ये करते हैं कि वीडियो को लास्ट तक देखते नहीं है। जो जो पता चलता है कि हमें एक दो मतलब कि बताए आप लोग क्वेश्चन, आपने उन्हीं को ध्यान दिया, बाकी आगे वीडियो में जो लास्ट में बीच में जो क्वेश्चन होते हैं उनको वहाँ तक आप वीडियो देखते ही नहीं है, उन क्वेश्चन के बारे में आपको पता ही नहीं चल पाता है। तो आप लोग कहते हैं कि सर क्वेश्चन ही नहीं आया, पूरा वीडियो तो देखिए कम से कम। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि लोकतंत्र एक ऐसा शासन व्यवस्था है, ठीक है, या एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जनता का जनता के द्वारा तथा जनता के लिए शासन प्रणाली है। इसमें जनता के हित में जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों द्वारा शासन का संचालन होता है। कहने का मतलब यह है, जो लोकतंत्र जो है एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जनता ही के द्वारा ही कोई प्रतिनिधि या फिर कोई सरकार चुनी जाती है, ठीक है, बाद में वही सरकार जनता का संचालन करती है, ठीक है। और भारत में उपनिवेशवाद के समाप्त के बाद जब आज़ादी मिली तो यह अनुभव किया जाने लगा कि ऐसी सरकार होनी चाहिए जो जनता के हित में कार्य करे, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये है कि जब भारत आज़ाद हो गया, पूरी तरह इसको फ्रीडम मिल गया, उसके बाद योजना बनाई गई कि ऐसी सरकार होनी चाहिए जो जनता के द्वारा चुनी जाए, ठीक है, मतलब कि जनता उसको चुने, ठीक है, और जनता के द्वारा चुनी जानी चाहिए ताकि वो जनता के हित में कोई अच्छा निर्णय, अच्छा कार्य कर सके, ठीक है। अगर वो अच्छा निर्णय, अच्छा हित नहीं सोचेगा जनता के बारे में, तो जनता अगले पंचवर्षीय या फिर अगले ए, साल वो मतलब कि जो भी सरकार चुनी थी उसको गिरा के दूसरी सरकार को वो वोट देके जिता सकती है, ठीक है। इसीलिए ये बताया गया कि जनता के हित में मतलब कि एक ऐसी सरकार बनाई जाए जिससे जनता का हित करे वो, ठीक है। और अगर हित नहीं कर रही है तो जनता के ही हाथ में, भाई वोट तो जनता के हो देना है ना, तो जनता अगर नहीं आपके हित में सरकार कार्य कर रही है तो अगले पंचवर्षीय या फिर अगले साल वो दूसरी सरकार चुन लेगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे, ओके। उसके प्रकार उसके बाद आपको लिखना है कि यह तभी संभव है जब जनता से चुने गए प्रतिनिधियों द्वारा शासन का संचालन हो। इसे लोकतांत्रिक व्यवस्था के माध्यम से संभव बनाया जा सकता है। लॉर्ड ब्राइस जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने कहा है कि लोकतंत्र वह शासन है जिसमें राज्य के शासन की शक्ति किसी विशेष वर्ग में निहित ना होकर संपूर्ण जन समुदाय में निहित होती। कोई एक इंसान या फिर एक राज्य के पास शक्ति नहीं होती, ना एक समुदाय के पास होती है, ये संपूर्ण समुदाय के जितने भी लोग होते हैं सभी के पास उनका अधिकार है, ठीक है, कि वो किसी भी सरकार को जिता सकते हैं या फिर किसी भी को वोट दे सकते हैं। इसलिए लोकतंत्र की प्रक्रिया आवश्यक है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे परिचय, उसके बाद लोकतंत्र सामाजिक स्वरूप लिखेंगे, ठीक है, लोकतंत्र का सामाजिक स्वरूप है, फिर राजनीतिक लोकतंत्र का, ठीक है, लोकतंत्र का स्वरूप आपको मिलेगा। चलिए पहले यहाँ पर देखते हैं, पहला पॉइंट है कि लोकतंत्र का सामाजिक स्वरूप, इसके बारे में पढ़ लेंगे, ठीक है। उसके बाद लोकतंत्र का आर्थिक स्वरूप, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है लोकतंत्र का राजनीतिक स्वरूप, ठीक है। ये तीनों स्वरूप आपको जरूर तैयार कर लेना है, ठीक है, क्योंकि ये प्रश्न कई बार परीक्षा में आ चुका है, तो ध्यान इस पर जरूर देंगे, ठीक है, ओके। भाई यहाँ पर आप लोग समाज आर्थिक में आप लोग बहुत ही मतलब कि मैं फाइनेंशियल से जुड़े कोई संबंधित आपको यहाँ पर बताया जाएगा, धन से संबंधित। और राजनीति में आप लोग जानते हैं पार्टियाँ की बात होंगी, मत देना, उम्मीदवार, ठीक है, वोटिंग, ठीक है, ये सरकार, ये सब सबसे संबंधित डिटेल होगा यहाँ पर, ठीक है। तो पढ़ लीजिएगा, काफ़ी एकदम सिंपल शब्दों हैं, ठीक है, इसमें कोई हार्ड शब्द नहीं जो मुझको आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करना पड़े। सिंपल सा शब्द है, आप एक बार पढ़ लेंगे, दोबारा एक पढ़ेंगे तो आपको पक्का सब समझ में आता चला जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आज़ादी जब हो गई उसके बाद लोकतांत्रिक राजनीतिक व्यवस्था पर प्रकाश डालिए, ठीक है। तो चलिए इसके बाद इसके लिए एक क्वेश्चन का उत्तर प्रस्तुत है। लिखा है कि उपनिवेश काल अंग्रेजी शासन के समय सभी वयस्क नागरिकों को मत देने का अधिकार नहीं था, ठीक है। सांप्रदायिकता के आधार पर मा ठीक है, मताधिकार दिया गया दिया गया था। उपनिवेश काल के दौरान आंदोलनकारी या तर्क देने लगे कि भारतीयों पर शासन भारतीय ही करेंगे और उसका निर्वाचन भारतीय जनता ही करेगी, तभी या तभी संभव होगा जब सच्चे अर्थ में भारत में लोकतंत्र को स्थापित कर दिया जाएगा, ठीक है। और ये दुनिया भर का बहुत ही बड़ा लोकतांत्रिक देश है अपना देश भारत देश। यही कहा जा रहा है यहाँ पर कि अगर जनता के द्वारा किसी भी मतलब निर्वाचन के माध्यम से भारतीय जो जनता है, ठीक है, ये किसी भी गौर किसी भी जो बनाई जाएंगी पार्टियां, उन किसी भी को वोट देगी, उसके हिसाब से शासन चलाया जाएगा, ठीक है, तभी ये लोकतांत्रिक राजनीतिक पॉसिबल हो पाएगी, ठीक है। तो वही कहा जा रहा था जब ये उपनिवेश काल था, मतलब अपना देश जब अंग्रेजों के कैद में था, ठीक है, कैद में था, उसके बाद कैद में रहते रहते बहुत सारे क्रांतिकारियों के द्वारा आंदोलन किया गया। तो उस आंदोलन में ये कहा गया कि तर्क देने लगे, मतलब आंदोलनकारी जो हमारे थे देश के, भारत देश के, वो कहने लगे कि भारतीयों पर शासन भारतीय ही करेंगे, मतलब कि भारत देश का जो भी इंसान है वो भारत देश पे ही शासन करेगा, बाहर का कोई नहीं, ठीक है। और उसका निर्वाचन भारतीय जनता ही करेगी, मतलब उसका सिलेक्शन भारतीय जनता ही करेगी, ठीक है। तभी यह संभव होगा जब सच्चे अर्थों में भारत लोकतंत्र को स्थापित कर दिया जाएगा। तभी ये संभव होगा कि भाई भारत का इंसान भारत पे ही शासन करेगा और वो जनता द्वारा निर्वाचित किया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर और भी जानकारी लिखी कि लोकतंत्र की दिशा में एक कदम बढ़ाते हुए भारतीय संविधान में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था को समाप्त करके उसके स्थान पर वयस्क मताधिकार प्रारंभ किया गया। मूल संविधान में 21 वर्ष की आयु प्राप्त, ठीक है, 21 वर्ष प्राप्त प्रत्येक नर नारी को मत देने का अधिकार दिया गया। लेकिन उन्नीस सौ अट्ठासी में इकसठवें संवैधानिक संशोधन द्वारा वयस्क की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। लोकसभा, राज्यसभा और स्थानीय निकायों के चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर होता है। तो आपके जानकारी के लिए बता दें, जब पहले शुरू शुरू में देश आज़ाद होने के बाद वही लोग वोट डाल सकते थे, ठीक है, जो लोग 21 वर्ष के थे, ठीक, वो चाहे नर हो चाहे नारी, चाहे मतलब कि मैन हो चाहे वुमेन हो, ठीक है। लेकिन उसके बाद एक संशोधन आया 1988 में, इकसठवां संवैधानिक संशोधन, ठीक है, संविधान में, उसमें ये कहा गया कि भैया 21 वर्ष जो है ये ज़्यादा है, इसको घटाकर 18 कर दें। तो आज आप लोग करंट समय में जानते हैं कि 18 वर्ष के अगर आप हो गए हैं तो आप अपना वोट डाल सकते हैं किसी भी पार्टी में, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे, पहले 21 वर्ष था, ये पॉइंट है, ओके। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है कि उत्तर प्रदेश में मिली जुली सरकार पर प्रकाश डालिए, ठीक है। ज़्यादातर छात्र हमारे इस वीडियो को उत्तर प्रदेश से ही देख रहे होंगे, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में मिली जुली सरकार के बारे में क्या कहना है कि जब आम चुनाव में किसी भी दल को पूर्ण बहुमत नहीं मिलता है तो कई दल मिलकर सरकार का गठन करते हैं, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि कई पार्टियां हैं, ठीक है, कई पार्टियां हैं तो उनको बहुत कम वोट मिलता है, यानी कि बहुत कम बहुमत मिलती है। तो वो क्या करते हैं कि भैया चलो, जैसे कि ये मान लीजिए कि समाजवादी पार्टी है, ये मान लीजिए कोई भी पार्टी ले लीजिए, समाजवादी क्यों, कोई भी पार्टी, ये पार्टी है और ये पार्टी है, ठीक है, ये तीन पार्टियां हैं और एक बहुत बड़ी पार्टी है, ठीक है, और हमेशा यही जीतती है, ठीक है। तो ये पार्टी ये सबसे ज़्यादा वोट पाती है। तो ये एक पार्टी या दो पार्टी या तीन पार्टी है, बहुत कम कम वोट पाती है, यानी कि बहुत कम बहुमत पाती है। तो इन तीनों ने कहा भैया चलिए हम एकजुट हो जाते हैं, ठीक है, तो ये एकजुट हो गए, तो इनको क्या होगा, ज़्यादा भाई वोट मिलने लगेगा, ठीक है। तो वही बात यहाँ पर हो रही है कि तो कई दल मिलाकर सरकार का गठन करते हैं, जिसे मिली जुली सरकार या संवित सरकार कहा जाता है, ठीक है। यानी कि कई सरकार मिलकर या कई दल मिलकर गठन करते हैं तो उसको मिली जुली सरकार के नाम से जानते हैं, ठीक है। उत्तर प्रदेश में मिली जुली सरकार की शुरुआत उन्नीस सौ सड़सठ में हुई, जो उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ से 2007 तक चली। उन्नीस सौ सड़सठ के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी के मात्र एक सौ निन्यानवे स्थान प्राप्त हुए। वह छोटे दलों एवं निर्दलीय विधायकों के साथ मिलकर चंद्रभान गुप्त के नेतृत्व में सरकार का गठन किया गया, लेकिन चरण सिंह द्वारा अपने तेरह साथियों के साथ कांग्रेस पार्टी छोड़ देने से प्रदेश सरकार ठीक है, सत्रहवें दिन ही गिर गई और विपक्ष के सहयोग से चरण सिंह मुख्यमंत्री बने। तो इस प्रकार लिखेंगे मिलीजुली सरकार के बारे में, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है। आगे वाला प्रश्न कई बार आ चुका है कि दल प्रणाली के विभिन्न रूप बताइए, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे, अध्ययन की सुविधा के लिए दल प्रणाली तीन वर्गों में डिवाइड किया गया है, ठीक है। ये क्वेश्चन आते हैं, एक दल प्रणाली किसे कहते हैं, द्विदलीय प्रणाली किसे कहते हैं, बहुदलीय प्रणाली किसे कहते हैं। ये प्रश्न कई बार परीक्षा में आ चुके हैं और हमेशा आते हैं, आप भी तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। एक दल प्रणाली, प्रथम महायुद्ध के बाद एक दल प्रणाली का उदय हुआ। रूस, जर्मनी, इटली, चीन एक तथा मतलब कि जब महा महायुद्ध के बाद, प्रथम महायुद्ध के बाद एक दल प्रणाली का स्टार्टिंग हुई, ठीक है। रूस देश, जर्मनी, इटली, चीन तथा कई यूरोपीय देशों में भी इस प्रकार का शासन प्रचलित हुआ। एक दल शासन प्रणाली में राज्य में कोई अन्य दल नहीं होना, ठीक है, कोई अन्य दल नहीं होने पाता, वे दल, वे अन्य दल का अस्तित्व ही सहन नहीं कर सकते, यही दल शासक होता है। यद्यपि ये लोग जनता के समस्त वर्गों में या फिर जनता के समस्त वर्गों से अपने सदस्य चुनते हैं, लेकिन इस प्रकार के एक दलीय शासन अधिनायक तंत्र कहलाता है। एक दल प्रणाली जनता की अपेक्षा शासकों के आदेशों को महत्व देता है। एक दल शासन में सरकार की नीति से एकता ठोसपन होता है, लेकिन इस जनतंत्र का निषेध समझा गया है कि इसे दलगत तान, तानाशाही की संज्ञा दी जाती है। एक दल प्रणाली में विभिन्न विचारधाराओं में से केवल एक विचारधारा का प्रतिनिधित्व होता है। तो कुल मिला के इस पूरे मतलब से सार ये है कि एक दलीय प्रणाली का मतलब एक ही सरकार खड़ी हो, वही को जिताओ और वही शासन करे, बस, ठीक है। दूसरा हो गया द्विदलीय प्रणाली। द्विदलीय प्रणाली में ये होता है कि प्रजातंत्र की सफलता के लिए दल प्रणाली आवश्यक है। प्रजातंत्र की सफलता के लिए दल प्रणाली आवश्यक है। विभिन्न देशों में या फिर विभिन्न देशों की दल प्रणालियों की अपनी अपनी विशेषताएं होती हैं, ठीक है। सभी देश की जो भी पार्टियां हैं, प्रणाली हैं, उनकी सबकी अलग अलग विशेषताएं, अलग अलग क्वालिटी होती हैं। द्विदलीय प्रणाली में मतदाता प्रत्यक्ष रूप से इस बात का निर्णय करते हैं कि देश में किस दल का शासन उचित होगा। यह प्रणाली जनता को शासन के निर्माण और उसकी, ठीक है, सिस्टम को बताती है कि वो आ, किसको वोट दें किसको ना दें। तो द्विदलीय जो प्रणाली है इसका मतलब ये हुआ कि दो दल हैं वो मतलब इलेक्शन के लिए खड़े होंगे, दो पार्टियां, ठीक है। तो उसमें कौन सा दल अच्छा है कौन सा नहीं है, ठीक है, कौन सा शासन अच्छा करेगा कौन सा अच्छा शासन नहीं करेगा, उस पे उसको वोट डालना होगा, उसी को, ठीक है, जनता निर्णय करेगी कि कौन अच्छा है कौन बुरा है, उस हिसाब से वोटिंग करके उसको जिताएगी। हो गया द्विदलीय प्रणाली। इसी तरह आपको बहुदलीय, बहुदलीय में बहुत सारी भैया आ, सरकारें आ जाती हैं, बहुत सारी पार्टी आ जाती हैं, तो वो खड़ी होती हैं, तो उसमें आपको डिसाइड करना है कि कौन अच्छा है, कौन ख़राब है, कौन हमारे देश की उन्नति करेगा, जनता का भी भला करेगा, तो ये हो जाएगा बहुदलीय में। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, तीनों को आप अपने अनुसार तैयार कर सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन कि भारतीय संविधान के चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन पर प्रकाश डालिए। ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए। ठीक है, कई बार आ चुका है, इसको भी ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन और उत्तर शामिल है। देखिए इस समय ज़्यादा समय नहीं मिल पाता हमारे पास कि हम आप लोगों को ज़्यादा एक्सप्लेन कर पाएँ, इसलिए हम क्वेश्चन आंसर दोनों प्रोवाइड कर देते हैं और बेसिक आपको हम समझा देते हैं, बाकी आप अपने अनुसार तैयार कर लीजिए। ठीक है, बहुत सारी यूनिवर्सिटियों में पेपर लगे हैं लगातार। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची किस संशोधन द्वारा जोड़ी गई है, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन पर प्रकाश डालिए। ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, ये भी कई बार आ चुका है परीक्षा में। ठीक है, तो इसको भी आपको ध्यान देना है। संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची में तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा जोड़ी गई इस अनुसूची में ग्राम पंचायत के गठन, उसके अधिकार एवं शक्तियों का उल्लेख किया गया है। ग्राम पंचायतों को अब संवैधानिक दर्जा दे दिया गया है। उनका चुनाव कार्यकाल समाप्त होने से पूर्व करा लिया जाता है। इसके लिए एक राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किया गया है। इनको राज्य सरकारों को वित्तीय सहायता मिलता है। ठीक है, इन राज्य सर, राज्य सरकार के माध्यम से इनको वित्तीय जो सहायता हेल्प है वो मिलती है। और ग्राम पंचायतों का गठन कैसे होगा, उनके अधिकार क्या क्या, उनके पावर क्या क्या है, ये सब ठीक है ग्यारहवीं अनुसूची के तिहत्तरवें संविधान का जो संशोधन हुआ उसमें जोड़ा गया है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि दबाव समूहों के प्रमुख कार्य बताइए। ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो लेकिन फिर भी हम आपको दबाव समूह के कुछ प्रमुख कार्य बता दे रहे हैं। पहला नंबर एक पे है अपने सदस्यों के हित की पूर्ति के लिए प्रयत्न करना, कोशिश करते रहना कि हमारे जो सदस्य, हमारी जो जनता है उसका भला हो और लाभ हो। दूसरा है जनमत के निर्माण में सहायक, लोकतंत्र के संचालन में सहायक, कार्यपालिका की निरसु ठीक है निरंकुशता पर प्रतिबंध, विधि निर्माण में सहायक, निर्वाचन कार्य में सहायक, राजनीतिक चेतना के निर्माण में सहायक। तो ये कुछ प्रमुख कार्य है दबाव समूह के, जो कि आपको ध्यान देना है। ये हमेशा नहीं आता, कभी कदार आता है, चाहे ऊपर वाला क्वेश्चन आए चाहे ये आए कि राजनीतिक दल और दबाव समूह के मध्य अंतर बताना, ये भी मतलब महत्वपूर्ण है। तो ये भी आ सकता है, वो भी आ सकता है, तो लेकिन एक इसमें से जरूर उम्मीद है आने की। ठीक है, अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि आपको ध्यान जरूर देना है कि भारत में चुनाव सुधारों पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए। ये प्रश्न गारंटी वाला क्वेश्चन है कि आएगा ही आएगा। इसका मुख्य रीजन मैं अपने पर्सनली एक्सपीरियंस के हिसाब से बता रहा हूँ, क्योंकि अभी रिसेंटली में मार्च और अप्रैल में, ठीक है, मार्च और अप्रैल में क्या होना है, चुनाव होना है। ठीक है, तो इसलिए इस क्वेश्चन को इस बार आना बनता है। ठीक है, अभी दो चार महीने बाद इलेक्शन होंगे, तो सिंपल सा बात है कि लोगों को जानना चाहिए कि क्या-क्या सुधार होने चाहिए चु, चु, जो चुनाव होता है उसमें। ठीक है, क्या-क्या अलग फीचर्स या नए फीचर्स होने चाहिए।
तो इसका उत्तर लिखना कि भारत में अब तक लोकसभा के चौदह आम चुनाव हो चुके हैं। इन सभी चुनावों में कुछ कमियाँ देखने को मिली हैं, इसलिए समय समय पर चुनावों में सुधार करने के लिए सुझाव देने के लिए विभिन्न समितियों एवं आयोग का गठन किया गया है। इन आयोगों ने अपने सुझाव सरकार को सौंप दिए हैं, लेकिन कुछ सुझाव पर ही अब तक ध्यान दिया जा सका है, ठीक है। और तारकुंडे समिति की सिफारिश चुनाव, इन्होंने कहा है कि भाई चुनाव आधार, ठीक है, चुनाव सुधारों पर सुझाव देने के लिए सबसे पहले महाराष्ट्र उच्च न्यायालय के न्यायाधीश वी एम तारकुंडे की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया। इस समिति के निम्न सुझाव हैं, ठीक है, मतलब कि जो चुनाव होते हैं हर साल, ठीक है, तो उसमें कुछ कमेटियाँ, ठीक है, कुछ लोगों का ग्रुप, कुछ समितियाँ बनाई जाती हैं, उनका गठन किया जाता है ताकि वो हर साल क्या नया चुनाव में किया जा सकता है, ठीक है, वो लगातार उस पर प्रयास करती रहती है, ठीक है। तो वहीं पर एक तारकुंडे समिति की सिफारिश, ठीक है, जो कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं वी, ठीक है, वी एम तारकुंडे, इन्होंने एक समिति बनाई है, उसमें कुछ सुझाव दिए हैं जो कि आपको प्रस्तुत कर रहे हैं हम। इन्होंने कहा कि मताधिकार की आयु इक्कीस से घटाकर अट्ठारह कर दी जाए। हालांकि ये पुराना, मतलब कि भाई अब तो अट्ठारह है ही, पहले की बात है, ठीक है। और राजनीतिक चुनावों में अपनी दल अपनी व्यय का ब्यौरा रखें, ठीक है, और राजनीतिक दलों को सरकार की तरह तरफ से चुनावी खर्चा दिया जाए, राजनीतिक दलों को सरकार की तरफ से चुनावी खर्चा दिया जाए, चुनाव के समय सरकार केवल काम चलाऊ रूप से कार्य करे, ठीक है। निर्वाचन आयोग की सहायता के लिए राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किया जाए। तो ये कुछ सुझाव दिए गए हैं तारकुंडे के द्वारा, ठीक है। वहीं पर मुख्य चुनाव आयुक्त तो श्यामलाल शकधर के सुझाव कुछ यहाँ पर दिए गए हैं जो कि आप पढ़ लेना है, ठीक है। मतदाता तो मतदाताओं को परिचय पत्र दिया जाए, चुनाव खर्च राज्य सरकारें वहन करें। इसी तरह दिनेश गोस्वामी समिति बनाई गई, उसमें कुछ सुझाव दिए गए जो कि आपको पढ़ लेना है। तो इसी तरह जो हमारे अलग अलग जो समितियाँ बनाई गई हैं अलग अलग लोगों के द्वारा, उन पर ध्यान देना है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, आने की उम्मीद है। धर्मनिरपेक्षता बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है। इस बार अभी पिछले, मतलब इसी बार अभी दो तीन चार दिन पहले पेपर हुआ पॉलिटिकल साइंस का थर्ड सेमेस्टर का, ठीक है, उसमें धर्मनिरपेक्षता क्वेश्चन की जगह पंथ निरपेक्षता आ गया, जो कि पंथ निरपेक्षता मैंने जब जब देखा कभी नहीं आया, इस बार नया ऐड हो गया। तो धर्मनिरपेक्षता के साथ आपको पंथ निरपेक्षता भी क्वेश्चन तैयार करना है, जो कि अभी आगे पंथ निरपेक्षता के बारे में डिस्कशन करेंगे। पहले हम जान लेते हैं धर्मनिरपेक्षता के बारे में, ठीक है। संविधान में भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया है। यहाँ सरकार का अपना कोई धर्म नहीं है, सभी धर्म के साथ समान व्यवहार किया जाता है। संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 तक सभी नागरिकों को धर्म स्वतंत्रता का अधिकार गया दिया गया है। यहाँ कोई भी भारतीय नागरिक अपनी इच्छा अनुसार किसी भी धर्म का पालन कर सकता है या किसी भी धर्म का परित्याग कर सकता है, लेकिन जब ठीक है, प्रलोभन के आधार पर या जबरदस्ती किसी भी व्यक्ति का धर्म परिवर्तन कराया जाता है, ठीक है, कोई भी धर्म।
का परिवर्तन कराया जाता है तो वह विवाद का कारण होता है, इसलिए अब इस विचार विमर्श किए जाने की आवश्यकता महसूस की जा रही है। क्वेश्चन का मतलब ये है कि भैया जो अपना देश भारत देश है धर्मनिरपेक्ष राज्य है, ठीक है। यहाँ पर आप कोई भी धर्म अपना सकते हैं, ठीक है। इसमें यही कहा गया है यहाँ सरकार का अपना कोई धर्म नहीं, जो गवर्नमेंट सरकार है उसका कोई धर्म नहीं, कोई हिंदू या मुस्लिम या सिख आई, वो सभी धर्म के लिए बराबर काम करती है, सभी सुविधाएँ होती हैं वो सभी धर्म के लिए बराबर होती हैं, ये नहीं कि हिंदू के लिए दूसरी, मुस्लिम के लिए दूसरी। और जो सरकार होती है वो किसी धर्म का विरोध नहीं करती, ना किसी धर्म का वो बड़ाई करती है, ठीक है। वो कह रही है कि जनता है वो चाहे जिस भी धर्म का है, हम सभी के लिए बराबर योजनाएँ, बराबर जो हमारा योगदान है या फिर अनुदान हो, हम सभी के लिए बराबर रखेंगे, ठीक है। और वही बताया जा रहा है कि जो भारत के नागरिक हैं इनकी भी अपनी अलग-अलग धर्म है, तो वो जिस भी धर्म का चाहे पालन कर सकते हैं, जिस भी धर्म का चाहे वो परित्याग कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आप हिंदू धर्म के हैं, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो मुस्लिम चले जा सकते हैं, ये मुस्लिम वाले को नहीं समझ आ रहा तो वो हिंदू धर्म में अपना सकते हैं, तो वो पूरी तरह स्वतंत्र हैं, ठीक है। वो परित्याग कर सकते हैं और किसी भी धर्म को एक्सेप्ट यानी स्वीकार भी कर सकते हैं, ठीक है। और इस बात को और भी ध्यान रखेंगे, कोई व्यक्ति है, मान लीजिए कि वो हिंदू धर्म का है, लेकिन उसको कोई बार-बार फोर्स कर रहा है कि आप मुस्लिम धर्म में परिवर्तन कर लीजिए, उसको मेंटली स्ट्रेस कर रहा है, फिर उसको ज़बरदस्ती करा रहा है, तो वो एक विवाद का कारण है जिसके लिए कानून एक्शन लेगा, ठीक है। आप उसके लिए कंप्लेन दर्ज करा सकते हैं, ठीक है, तो उसके लिए एक्शन लिया जाएगा। तो ये है धर्मनिरपेक्ष राज, इस प्रकार परिचय लिखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि भैया जाति एवं वर्ग की सकारात्मक भूमिका, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। जाति एवं वर्ग से जुड़ा एक दो प्रश्न गारंटी वाले हैं कि आएँगे ही आएँगे, इस बात को ध्यान रखेंगे हंड्रेड परसेंट श्योर, क्योंकि पिछले सालों में लगातार जब जब भी पेपर हुआ है, इस बार भी कुछ यूनिवर्सिटियों में हो चुका है तो उसमें भी आया था, ठीक है। तो तैयार कर लेंगे, उत्तर आपके समस्त है, समय ज़्यादा ही नहीं इसलिए हम ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न बहुत ही हाई लेवल का है कि महिला सशक्तिकरण पर प्रकाश डालिए। महिला से जुड़ा आपकी परीक्षा में एक प्रश्न जरूर गारंटी के साथ देखने को मिलेगा, महिला सशक्तिकरण या फिर एक और, अभी एक और प्रश्न है वो भी, इन दोनों में से एक प्रश्न आएगा, ठीक है। तो महिला सशक्तिकरण के बारे में लिखेंगे कि नारीवाद का प्रारंभ 1960 में साइमन डी वाइस के द्वारा किया गया। इन्होंने अपनी पुस्तक सेकेंड सेक्स में इस सिद्धांत को परिभाषित किया है कि यह सिद्धांत नारी की आज़ादी से जुड़ा हुआ है। यदि कोई नहीं होगा तो नारी अपनी सहभागिता समाज में कैसे निभा पाएगी। नारी को सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक अधिकार मिलने चाहिए। इन अधिकारों के अभाव में नारीवाद का कोई औचित्य नहीं है। नारीवाद स्त्री और पुरुष के बीच भेदभाव को समाप्त करने की बात करता है। यह सुनिश्चित करता है कि महिलाओं को समान अवसर, शिक्षा, रोजगार प्राप्त हो, समर्पित और मताधिकार भी महिलाओं को पुरुष के समान मिलनी चाहिए। यानी कह रहा है कि कोई पुरुष और स्त्री में भेदभाव नहीं होना चाहिए, सामाजिक क्षेत्र हो, चाहे आर्थिक क्षेत्र हो, चाहे राजनीतिक क्षेत्र हो। समाज के क्षेत्र में वो कहीं भी कुछ भी जा सकती है, लीगली कर सकती है। आर्थिक रूप में वो मतलब कि धन की बराबर हकदार है और राजनीतिक क्षेत्र में वो भी अगर कोई इलेक्शन लड़ना चाह रही है या फिर किसी पार्टी में ज्वाइन होना चाह रही है या फिर राजनीतिक क्षेत्र में कूदना चाह रही है तो बेशक वो कूद सकती है। और साथ साथ में बराबर उस शिक्षा देनी चाहिए, जितना पुरुष को पढ़ाया जाए उतना स्त्री के लिए भी सुविधाएँ होनी चाहिए, ठीक है। और नौकरी के लिए बराबर सुविधा, अगर कोई वैकेंसी निकल रही है, चाहे वो पुलिस की हो, चाहे आर्मी को हो या फिर किसी भी ठीक है, किसी भी, चाहे वो मान लीजिए कि केंद्र की नौकरी हो फिर राज्य सरकार की नौकरी हो, ठीक है, दोनों में बराबर का हक होना चाहिए, ठीक है। पुलिस की वैकेंसी निकली तो ये नहीं कि महिलाओं की नहीं है, सिर्फ पुरुषों की है, ठीक है, तो बराबर होनी चाहिए। और इसी तरह आर्मी में भी इसी तरह जितने भी राजस्व के जितने भी वैकेंसियाँ हैं या फिर केंद्र सरकार की जितनी भी वैकेंसियाँ हैं उस सभी में, ठीक, बराबर हक होना चाहिए। और आपके घर में अगर मान लीजिए कि ए, दो बच्चे हैं, एक लड़की एक लड़का है, तो उसको बराबर संपत्ति का अधिकार मिलना चाहिए, ये कहा गया है, ठीक है। तो पूरी डिटेल यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हैं इसी के बारे में, पूरा महिला के बारे में, महिला को पुरुष के बराबर समझा जाए, कहीं किसी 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 भी क्षेत्र में महिला को कम ना समझा जाए, इसी के बारे में पूरा एक्सप्लेनेशन है। गारंटी वाला क्वेश्चन है कि एक प्रश्न जरूर फंसेगा महिला से जुड़ा, ठीक है। अगला क्वेश्चन संप्रदायवाद, ये भी कई बार परीक्षा में आ चुका है, इसको भी आपको तैयार कर लेना। हाई लेवल का क्वेश्चन लगातार परीक्षा में पूछा जा रहा है, तो इसको भी आपको तैयार कर लेना, ठीक है। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है। भारत में राष्ट्रपति शासन की राजनीतिक स्थिति या फिर भारत में राष्ट्रपति शासन की राजनीति पर प्रकाश डालिए, ये भी कई बार परीक्षा में आ चुका है। मतलब राष्ट्रपति से जुड़ा एक दो प्रश्न देखने को मिलेंगे। राष्ट्रपति के शासन, ठीक, राष्ट्रपति शासन की राजनीतिक व्यवस्था पर प्रकाश डालिए, या फिर राष्ट्रपति के कार्य बताइए, या फिर राष्ट्रपति का नियुक्त मतलब कि नियुक्त कैसे किया जाता है, शक्तियाँ, ऐसे प्रश्न देखने को मिलेंगे। गारंटी शुदा है, ध्यान से तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि राष्ट्रीय दल किसे कहते हैं, यानी कि जो नेशनल दल होते हैं, जो पार्टियां होती हैं, उनके बारे में आपको लिखना बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन ये भी है, तैयार इसको भी कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर कुछ पार्टियों के नाम और उनके चुनाव चिन्ह के भी नाम यहाँ पर प्रस्तुत किए गए, जो कि आपको पढ़ लेना है, ठीक है। ओके, पंथ निरपेक्षता, ये वाला न्यू क्वेश्चन है, ये मैं आपको बता दूं, इस बार अभी दो तीन चार दिन पहले परीक्षा हुई, उसमें ये क्वेश्चन आया था, ठीक है। पंथ निरपेक्षता हालांकि कभी नहीं आया, लेकिन इसके बारे में थोड़ा हम समझ लेते हैं। धर्म निरपेक्षता और पंथ निरपेक्षता को समझने के लिए अंग्रेजी शब्द रिलीजन और धर्म के मूल में जाना आवश्यक है। पंथ निरपेक्षता को अंग्रेजी में, ठीक है, सेक्युलरिज्म कहते हैं, जिसका संबंध रिलीजन से है ना कि धर्म से, जो कि सर्वे भवन्तु सुखिनः की भावभूमि में प्रतिष्ठा होने के कारण मानव कल्याण का व्यापक मानवतावादी धरातल लगता है, जबकि रिलीजन व्यक्तिगत आस्था और पूजा पद्धति से समृद्ध है। वस्तुतः राज्य पंथ निरपेक्ष तो हो सकता है, किंतु धर्मनिरपेक्ष नहीं। धर्मनिरपेक्ष होने पर राज्य अपनी ठीक है प्रासंगिकता ही खो देगा। स्पष्ट है कि पाश्चात्य जगत में आयातित शब्द, ठीक है, सेक्युलरिज्म भारतीय पृष्ठभूमि में अनुकूल नहीं है, और यदि इसकी उपयोगिता है वे तो धर्मनिरपेक्षता का पर्याय मान कर नहीं। धर्मनिरपेक्षता पंथ निरपेक्षता के समानार्थक प्रयोग से तो अपना छद्म रूप ही अभिव्यक्त करती है। अर्थात भारत में धर्मनिरपेक्षता का दबाव करना, ठीक है, भ्रांतिमूलक है, और ये कथाकथित धर्मनिरपेक्षता राजनीतिक स्वार्थ सिद्ध का एक छद्म अस्त्र बन गया है, ठीक है। इस प्रकार आप इसके बारे में तैयार कर लेंगे। इस बार नया क्वेश्चन ऐड हुआ तो धर्मनिरपेक्षता या पंथ निरपेक्षता में से एक क्वेश्चन फंसेगा, ये आप अपने अनुसार उत्तर तैयार कर लेंगे। बहुत ही हार्ड लेवल क्वेश्चन है। महिलाओं की प्रगति के लिए विश्व महिला सम्मेलन के योगदान पर प्रकाश डालिए।
या क्वेश्चन ये आएगा या फिर ऊपर वाला महिला सशक्तिकरण वाला, इनमें से क्वेश्चन फंसेगा, गारंटी के साथ तैयार कर लीजिएगा, पूरी तरह आपको हेल्पफुल साबित होगा, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी जो पीडीएफ है क्वेश्चन आंसर वाली, इसको हम Telegram व्हाट्सएप पे दोनों पे प्रोवाइड करेंगे, तो वहाँ पे डाउनलोड करके आप तैयार कर लेंगे। अगर आप कहेंगे तो एक और दो मॉडल पेपर हम आपको प्रोवाइड करा देंगे पिछले साल वाले और इस साल का भी, तो आप उसमें से भी तैयार कर लीजिएगा। जय हिंद।